नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। कई बार हमारे घरों में टूटा फूटा बेकार सामान तो पड़ा ही होता है, अगर हम चाहें तो उससे भी बहुत कुछ बना सकते हैं। मैंने भी आज प्यारे प्यारे प्लांटर्स बनाए हैं। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। मेरे चैनल पे आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा।
होली के बाद ना इस तरीके से हमारे पास गुलाल के कुछ पैकेट बच ही जाते हैं। इनमें थोड़ा थोड़ा सा गुलाल बचा हुआ था तो मैंने सोचा क्यों ना इसको फिर से पैक करके रख लूँ। फेंकने से कोई फ़ायदा नहीं है, ये यूज़ आ जाएंगे। दिवाली आएगी तो इनसे मैं रंगोली बना लूँगी, नहीं तो अगली होली पे इनको यूज़ भी कर सकती हूँ। कहीं ना कहीं फेस्टिवल में ये काम आ जाएंगे। तो किसी भी चीज़ को फेंकने से पहले पहले सोच लेना चाहिए कि वो हमारे आगे काम आ सकते हैं। बहुत ही सिंपल सा तरीका है। दो या तीन फोल्ड मैंने इसमें कर लिए हैं। जितना आपके पास गुलाल बचा हुआ है उसी के हिसाब से आप पैकेट को फोल्ड कर लीजिए। मैंने लिया है पेपर टेप। पेपर टेप से इसको चिपका दिया है अच्छी तरीके से। आपके पास ट्रांसपेरेंट टेप है, आप वो भी ले सकते हो। कोई भी टेप लेना है जिससे ये चिपक जाए। और देखो कितनी अच्छी तरीके से सफाई से ये पैक हो गया है। और इसी तरीके से जितने भी पैकेट्स हैं उन सबको मैं फोल्ड कर लूँगी। अगर आपने भी अभी तक अपने कलर्स को नहीं ऑर्गेनाइज़ करके रखा है तो वीडियो को ज़रूर देखिएगा। और देखो इस तरीके से आप भी इनको पैक करके रख सकते हो। अच्छी तरीके से कहीं भी आप इसे रखेंगे ये ठीक से ऑर्गेनाइज़ हो जाएंगे और कलर इधर उधर गिरेगा भी नहीं। और ये जो मेरी छोटी छोटी सी बकेट्स थी इनको भी मैं कहीं ना कहीं फेस्टिवल्स में यूज़ कर लूँगी। हमारे किचन में प्लास्टिक के काफ़ी सारे डिब्बे खाली होते रहते हैं। करना क्या है, इसके ऊपर के टैग को हटा लेना है और बिल्कुल प्लेन बना लेना है। अब इसमें मुझे करने थे होल, तो मैं इसमें कर लूँगी सारे में होल। इस तरीके से मैंने डिब्बे के बीच में छोटे-छोटे होल कर लिए हैं। जितनी मुझे ज़रूरत थी उस हिसाब से मैंने इसमें होल कर लिए।
पूरे डिब्बे को ना मुझे पेंट करना है, जिसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ ग्रीन कलर का एक्रेलिक कलर।
से तो आप हैंगिंग प्लांटर किसी भी छोटे बड़े डब्बे से बना सकते हो। अगर उसके ऊपर ढक्कन है तो बहुत इजीली आप उसको हैंग कर सकते हो। तो ये वाला जो मैंने प्लांटर बनाया है ना, आपको अच्छा लगेगा। और इस तरीके से पूरा जो डिब्बा है ग्रीन कलर से कलर तो मैंने कर लिया है। इसी डिब्बे के ऊपर ना छोटे-छोटे से माउंटेन्स बने हुए हैं, एक पैटर्न बना हुआ था, तो मैंने क्या करा उसी पैटर्न का यूज़ करा। येलो कलर का एक्रेलिक कलर ले लिया और उसी से इसके ऊपर जो माउंटेन्स बने हुए हैं उसको कलर कर रही हूँ।
और सेम पैटर्न नीचे की तरफ भी बना हुआ है, उसमें भी मैं येलो कलर का ही यूज़ कर रही हूँ। फिनिशिंग के लिए इसमें सेकंड कोट का भी मैं यूज़ कर रही हूँ। को हम हैंग करेंगे तो ये लटका हुआ भी बहुत अच्छा लगेगा, नीचे से भी इसका पैटर्न इस तरीके से दिखेगा। जो ढक्कन है, ढक्कन को भी ग्रीन कलर से मैंने कलर कर लिया है। पत्तियों में मैं अब कर दूंगी ब्लैक कलर से आउटलाइन। इससे क्या होगा, ये पत्तियां अच्छी तरीके से हाईलाइट हो जाएंगी। अपने गार्डन को सजाने के लिए हमें अच्छे अच्छे आइडियाज़ मिलते ही रहते हैं। हैंगिंग प्लांटर से गार्डन में एक अच्छा सा लुक भी आता है। ये जो ढक्कन था ना, इसमें मैंने एक होल कर लिया है और मेरे पास रखी थी जूट की एक रस्सी, उसी से मैं इसको टाई कर रही हूँ लटकाने के लिए। को लेके बात करें तो सबसे अच्छे लोहे वाले तार रहते हैं, वो ठीक भी रहते हैं और थोड़े सॉलिड भी होते हैं। जूट वाली जो रस्सी होती है पानी वगैरह में गलने लगती है। मेरे पास अभी नहीं थी तो इसीलिए मैंने इसका भी यूज़ कर लिया है। जब मैं उसको ले आऊँगी तो वो मैं इसमें लगा दूँगी। और अब मैं इसमें भरूँगी मिट्टी और लगाऊंगी छोटी-छोटी सी कुछ कटिंग्स मेरे पास रखी हुई हैं प्लांट्स की, उनको। मेरे पास जितनी कटिंग्स रखी हुई थी मैंने इसमें वो लगा दी हैं। बीच में और कटिंग्स हो जाएंगी तो इसमें मैं उन्हें लगाती रहूँगी और ये कंटिन्यू इस तरीके से रोटेट होता रहेगा। बहुत ही सुंदर लगता है जब ये रोटेट होता है। तो आप बताइएगा कि आपको ये प्लांटर कैसा लगा है। गार्डनिंग का शौक़ रखते हैं, आपके पास कम जगह है, छोटी जगह है, तो आप भी हैंगिंग गार्डन को बना सकते हो। अपने गार्डनिंग के शौक़ को भी आप पूरा कर सकते हो। मेरे पास ना एक टूटी हुई गुल्लक रखी हुई थी, इसी को ना आज मैं एक प्यारा सा प्लांटर बनाने के लिए यूज़ करने वाली हूँ। मैं काले कलर का जो पेंट है इसको कर दूँगी और उसे सुखाने के बाद इसमें आगे का काम करेंगे। आप कलर करने के लिए ना ब्रश का भी यूज़ कर सकते हो। मेरे पास एक फोम का टुकड़ा रखा हुआ था जिसकी मैंने एक बॉल बना ली है, उसी से मैं पूरी गुल्लक पे पेंट कर दूंगी। मैंने पेंट तो कर दिया है, इसको रखूँगी अब मैं सूखने के लिए। थोड़ी देर धूप में सूखने के बाद इसमें आगे का मैं काम करूँगी। ये रखी हुई थी मेरे पास, इसी का यूज़ करूँगी इसको डेकोरेट करने के लिए। और एक ये ढक्कन है, इसमें डॉग बना हुआ है, जो clay है इसी मोल्ड में डाल के मैं उसके फिगर निकालूंगी और गुल्लक पे उन्हें चिपकाऊंगी। पहले करना क्या है, एक छोटी सी बॉल बनानी है और मोल्ड में इसको लगाना है। हल्के हल्के हाथों से इसे प्रेस करना है ताकि जो फिगर बनी हुई है वो अच्छी तरीके से इसमें उभर जाए। और देखो कितना सुंदर पपी निकल के तैयार हो गया। तो इसी तरीके से सारे कलर्ड पपी मैं निकाल लूँगी। बाजार में काफ़ी सारे मोल्ड मिलते हैं डिज़ाइंस के, आप उनको ले सकते हो। मेरे पास तो ये एक ढक्कन रखा हुआ था, मैंने उसी का यूज़ कर लिया है।
फेविकोल से मैं एक एक clay को चिपकाती जाऊंगी इस पे। आसानी से ये फेविकोल से चिपक जाते हैं। थोड़ा थोड़ा सा लगाना है और एक एक पपी को इस पे मैं चिपकाती जाऊंगी। और जब भी कोई भी डिज़ाइन इसके ऊपर चिपकाना हो clay से, उसके साइड्स को अच्छी तरीके से चिपकाना बहुत ज़रूरी होता है। अगर इसको ठीक से हम दबाएंगे नहीं तो ये छूटने का डर रहता है। और जितने भी clay वाले पपी थे वो सब इसमें चिपका दिए हैं। अब इसको सूखने के लिए दो से तीन घंटे के लिए मैं रख दूंगी। अच्छी तरीके से सूखना इसके लिए ज़रूरी है। और फिर इसमें मैं लगाऊंगी एक प्यारा सा प्लांट। जब कभी भी हम लोग diy वगैरह बनाते हैं तो सामान हमारा बिखर ही जाता है। मेरी आदत है सामान को समेट के रखने की, तो सारा बिखरा हुआ सामान तो मैंने पहले समेटा और यहाँ पर देखो ये मेरा planter सूख के हो गया है रेडी। अब मैं इसमें लगाऊंगी सुंदर सा प्यारा सा प्लांट और प्लांट लग के भी ये देखो कितना सुंदर planter लग रहा है। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा है तो बताइएगा ज़रूर। मिलेंगे फिर से नए वीडियो में नए आइडियाज़ के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.